हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका informationgyan और History की क्लास में। तो आज हम हमारी कंट्री करेंगे The Mauryas. Mauryas में आज हम पढ़ने वाले हैं चंद्रगुप्त मौर्य जी के बारे में, ठीक है। ऐसे ही हम जो अदर रूलर्स हैं उनके बारे में भी पढ़ेंगे। काफ़ी छोटी वीडियो रहने वाली है लेंथ में, ठीक है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपके मन में कोई भी डाउट होता है क्लास से रिलेटेड, कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ सकती है, तो आप वीडियो को या तो दोबारा देख सकते हैं या फिर मेरे साथ Telegram पर जुड़ सकते हैं। Telegram पर मैंने लिंक प्रोवाइड करा रखा है ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो वहाँ से भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, आपका कोई भी डाउट है वहाँ पर पूछ सकते हैं, ठीक है। और, और आप मेरे साथ Facebook पर भी जुड़ सकते हैं। Facebook का पेज भी मैंने उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। और ये जो History की सीरीज़ है वो complete history की सीरीज़ है, from ancient to modern including world history. और ऐसे ही ज्योग्राफी की चल रही है, फिर उसके बाद भी हम काफ़ी सारी चीज़ें देखने वाले हैं, तो आप इस कम्युनिटी का पार्ट बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त अरुण। अब चंद्रगुप्त मौर्य जी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो Mauryas की जो टाइमलाइन है वो तो आपको याद रखनी ही रखनी है, मगर मोस्ट स्पेसिफिक जो है वो है ये चंद्रगुप्त मौर्य जी की टाइमलाइन, ठीक है। जिन, जिन्होंने राज करा था, मतलब अपना जो एम्पायर खड़ा करके उसके बाद जो इनका रेन रहा था वो था 321 BC to 297 BC। अब ये जो चंद्रगुप्त मौर्य, देखिए यहाँ पर ये जो फोटो है ना, ये भी मैंने आपको दिखलाई है, ये चंद्रगुप्त मौर्य जी की फ़ोटो है। एक और फोटो है, मैं उसे अगली स्लाइड में डाल दूंगा, ठीक है, अगली आने वाली वीडियो में, ठीक है। तो मैं जहाँ तक है कोशिश करता हूँ कि पिक्चर्स वगैरह डाली जाएँ, क्योंकि अभी कोई स्पेसिफिक चीज़ नहीं है पिक्चर्स के लिए। तो History वैसे भी पिक्चर्स से नहीं टैल होती, क्योंकि हमें History के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो है नहीं, और History में क्या-क्या चीज़ें थी वो भी हम ईजिली जो है ना उन्हें दिखा नहीं सकते, क्योंकि उस समय कैमराज वगैरह नहीं हुआ करते थे। तो वी हैव लिमिटेड सोर्स, क्योंकि History जितनी भी होती है उतनी ही पढ़ी जाती है, ज़्यादा इसमें ऐड ऑन नहीं कर सकते। लाइक ज्योग्राफी में हमें करंट अफेयर्स भी ऐड ऑन करनी होती हैं अगर ऑप्शनल वगैरह हमारा हो तो, ठीक है। अब ये जो वीडियो है वो UPSC और हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रहेगी, मगर स्पेसिफिकली UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी याद रखने के लिए और सीखने के लिए, क्योंकि यहाँ एक टाइमलाइन चल रही है, एक जो होती है ना स्टोरी लाइन, वो चल रही है, ठीक है। तो चलिए अब चालू करते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य जी थे, ये फाउंडर थे, फाउंडर थे Mauryan Empire के। अब देखिए चंद्रगुप्त मौर्य जी ने कैसे फाउंड करा, तो उनके पीछे कहीं ना कहीं किसका हाथ था चंद्रगुप्त मौर्य जी को यहाँ पर लेकर आने में। इस जो मौर्यन साम्राज्य है, एक जो पहला साम्राज्य खड़ा हुआ था, एम्पायर खड़ा हुआ था इंडिया का, जब वो मौर्यन साम्राज्य है, the Mauryan Empire, तो उसके पीछे जो कहीं ना कहीं हाथ था ना, वो थे हमारे चाणक्य जी, ठीक है, चाणक्य जी। अब ऐसा माना जाता है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य जी थे ना, ये शूद्र कास्ट से बिलोंग करते थे, कोई काफ़ी सारे हिस्टोरियंस में इस ये जो डिबेट है ना ये पर्टिकुलरली चल रही है, अभी भी हमें ये सारी चीज़ क्लियर नहीं है कि एग्जैक्टली एग्जैक्टली ये किस जो वर्ण है, वर्ण जो व्यवस्था हुआ करती थी, वर्ण वर्णा सिस्टम, तो वो किस वर्णा से बिलोंग करा करते थे, ठीक है। मगर बेसिकली जैसा कि हमें पता है कि ये क्षत्रिय वर्ण से बिलोंग करा करते थे, तो अभी भी ये डिबेट हिस्टोरियंस के बीच में या हम कह सकते हैं हिस्टोरिकल साइंटिस्ट के बीच में चल रही है कि आखिरकार ये कहाँ से बिलोंग करा करते थे, ठीक है। अब ये जो पिपली हवाना है, ये जो क्लान हुआ करती थी मौर्य क्लान, पिपली हवाना की वैशाली कैपिटल हुआ करती थी और महाजनपदा हुआ करता था वज्जी, ठीक है। तो यहाँ से ये बिलोंग करा करते थे as per the sources, as per the certain historians, but it is still not clear कि कौन सी जो वर्ण था और कहाँ से ये बिलोंग करा करते थे, ठीक है। अब ये जो कहानी थी चंद्रगुप्त मौर्य जी की, वो मैंने ऑलरेडी जब आपको धननंदा पढ़ाया था, यानी नंद डायनेस्टी पढ़ाई थी, नंद साम्राज्य पढ़ाया था, तो उसमें मैंने आपको एक स्टोरी लाइन पकड़वा दी थी कि हाँ ऐसे चलती है ये स्टोरी लाइन, ठीक है। यहाँ से चंद्रगुप्त मौर्य जी उभर उभर कर आए थे, तो उनके पीछे किसका हाथ हुआ करता था? चाणक्य जी का, ठीक है, जिनको उनके दूसरे नाम से भी जाना जाता है, जिनका ओरिजिनल नेम है विष्णुगुप्त, ठीक है। अब ये जो चाणक्य जी थे, इनको कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता। कहाँ पर का जाना जाता था? काम्बोजा। काम्बोजा एक वो हुआ करता था महाजनपदा। <laughs> मैं नहीं बताती हूँ, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछने वाला था। एक्चुअली नॉर्थर्न मोस्ट हमारा महाजनपद हुआ करता था, काम्बोजा के नीचे एक हुआ करता था तक्षशिला, ठीक है, तक्षशिला महाजनपदा हुआ करता। तक्षशिला में कहीं ना कहीं ये कौटिल्य जी यहाँ पर पढ़ाया करते थे। ओ सॉरी, नॉट तक्षशिला, <laughs> मेरे दिमाग से भी कभी कभी बातें निकल जाती हैं। इट इज़ गांधारा, ठीक है, गांधारा हुआ करता था, गांधारा महाजनपद हुआ करता था, और गांधारा की जो राजधानी हुआ करती थी वो थी तक्षशिला, ठीक है। यहाँ पर जो वर्ल्ड फेमस यूनिवर्सिटी तक्षशिला, तो यहाँ पर यहीं पर थी, ठीक है। यहाँ पर चाणक्य जी जो थे यानी कौटिल्य जी, इनको कौटिल्य के नाम से यहाँ पर पुकारा जाता था, बुलाया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर पढ़ाया करते थे, तो यहाँ पर इनको कहा जाता था आचार्य, ठीक है, जैसे कि हम सभी जानते हैं। मगर चंद्रगुप्त मौर्य जी को आखिरकार जो राजगद्दी पर बैठाने का जो काम करा था वो कहीं ना कहीं चाणक्य जी यानी कौटिल्य जी नहीं करा था। सारी जितने भी गण मण मतलब एक तरीके से कॉन्स्पिरेसी होती है, या कोई भी जितनी भी साजिश वगैरह, कितनी भी प्लानिंग वगैरह की गई थी ना, वो सारी की सारी चाणक्य जी के द्वारा ही करी गई थी। मगर एक बात यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलती है अकॉर्डिंग टू सोर्सेज, हमें आज तक ये नहीं पता कि आखिरकार जो चाणक्य जी थे उनकी जो मौत है वो कैसे हुई, उनकी फैमिली किस प्रकार थी और उनकी अर्ली लाइफ, उनका जन्म वगैरह कब हुआ, ये सारी चीज़ें हमारे पास नहीं है। मगर उनके द्वारा जो बुक लिखी गई है अर्थशास्त्र, वहाँ से भी हमें काफ़ी सारे सोर्सेज मिलते हैं। उसकी जो लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे ही दूंगा ऑलरेडी, ठीक है, वहाँ से आप ईजिली उसे रीच आउट कर सकते हैं। मैंने वहाँ पर सारी चीज़ें बता रखी हैं कि मौर्यन साम्राज्य के बारे में अर्थशास्त्र में लिखा क्या क्या हुआ है, काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पर बताई गई हैं चाणक्य जी के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार के कोई भी एविडेंसेस नहीं मिले जो सपोर्ट कर सकें कि जो चाणक्य जी थे उनकी अर्ली लाइफ इस प्रकार थी, फैमिली लाइफ इस प्रकार थी और डेथ इस प्रकार हुई है, ठीक है। मगर आगे चलकर आगे चलकर जब बिंदुसारा यानी चंद्रगुप्त मौर्य जी के जो बेटे होते हैं, जब उनका शासनकाल होता है ना, तो यहाँ पर, यहाँ तक उनके मतलब प्राइम मिनिस्टर की जो पोस्ट होती है वो कंटिन्यू रहती है चंद्रगुप्त मौर्य से बिंदुसारा के तक, बिंदुसारा तक। मगर बिंदुसारा जो है ना चंद्रगुप्त मौर्य जी को निकाल देते हैं। वो स्टोरी लाइन जब मैं बिंदुसारा पढ़ाऊंगा तब मैं आपको वो पूरी स्टोरी सुनाऊंगा, ठीक है, कि आखिर क्या हुआ था। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो बिंदुसारा के टाइम पर ये च-, चाणक्य जी रिटायर हो जाते हैं और उसके बाद चाणक्य जी कहाँ गए किसी को भी नहीं पता। आज तक ये क्लू कहीं नहीं मिला कि आखिरकार चाणक्य जी कहाँ गए, क्योंकि बिंदुसारा को जब असलियत पता चलती है ना तो उसके बाद वो चाणक्य जी को काफ़ी जगह पर ढूंढते हैं, बहुत छानबीन करवाते हैं, मगर कहीं भी नहीं मिलते चाणक्य जी। तो बे-, जो मौर्य साम्राज्य में जितने भी Mauryas हुआ करते थे, स्पेशली चंद्रगुप्त मौर्य, वो पिकॉक के बहुत ज़्यादा लवर हुआ करते थे, ठीक है। मतलब टेम पालतू, उनके जो पालतू हुआ करता था ना वो क्या हुआ करता था, पिकॉक ही हुआ करता था। यहाँ पर देखिए आप, ये देखिए, ये थ्रो-, थ्रोन भी अगर आप देखेंगे तो पिकॉक ही दिखेगा, ठीक है, कहीं ना कहीं। तो पिकॉक के बहुत ज़्यादा लवर हुआ करते थे जो मौर्य साम्राज्य में, स्पेशली चंद्रगुप्त मौर्य जी, ठीक है। अब चंद्रगुप्त मौर्य जी के जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन था वो कहीं ना कहीं चाणक्य जी ही संभाल सकते। चाणक्य जी ने ही सारा का सारा एडमिनिस्ट्रेशन संभाला चंद्रगुप्त मौर्य जी के शासनकाल में। एट द एंड जब उनकी उम्र बढ़ती है चंद्रगुप्त मौर्य जी की, तो उसके बाद वो जैनिज़्म को एक्वायर कर लेते हैं, जैनिज़्म अपना लेते हैं। फिर उसके बाद वो जो ना भद्रबाहु के साथ नीचे कर्नाटका की तरफ चले जाते हैं और वहाँ पर श्रवण बेलगोला में क्या करते हैं, उनको संथारा प्राप्त हो जाता है और महाकैवल्य प्राप्त हो जाता है। <clears throat> मगर यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जी के द्वारा काफ़ी सारे वेलफेयर मेजर्स भी लिए गए थे, जैसे कि उन्होंने अपने जो सब्जेक्ट थे उनके लिए रोड्स भी कंस्ट्रक्ट करवाए और जो कुएं हैं वो भी खुदवाए और जो कैनाल्स हैं वो भी बनवाई और डैम्स वगैरह भी बनवाए, ताकि जो इरिगेशन वगैरह और जो इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी है ना उसको अपने जो एम्पायर में उसे रिटेन करा जा सके, ठीक है। अब इसी समय पर, इसी समय पर जो स्टैंडिंग आर्मी थी ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा करती थी, बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करा करती थी। यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जी के द्वारा कंटिजेंसी एक विंग भी क्रिएट करी गई थी, ताकि कोई इमरजेंसी अगर पड़ती है तो उस समय पर इस कंटिजेंसी विंग का इस्तेमाल किया जा सके, ठीक है। अब यहाँ पर कोई भी अगर ऑफेंस वगैरह कर दिया जाता था तो ऑफेंस के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर पनिशमेंट हुआ करती थी, मगर पनिशमेंट काफ़ी सीवियर हुआ करती थी। ऐसे नहीं कि जो लेटर वैदिक पीरियड में पनिशमेंट हुआ करती थी, ठीक है, ऐसा नहीं कि चलता था यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो पनिशमेंट थी वो काफ़ी सीवियर हुआ करती थी, ठीक है। अब कुछ सालों तक ये जो राज्य राजपाट है चंद्रगुप्त मौर्य जी के द्वारा एक्सपेंड करा जाता है, मगर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जब वो अपनी उम्र उनकी ढलने लगती है ना, तो उसके बाद वो कहते हैं कि बिंदुसारा से बिंदुसारा से बिंदुसारा को उनका सक्सेसर बना दिया जाता है, ठीक है। अब सक्सेसर इसीलिए बना दिया जाता है क्योंकि उन्होंने उनका जो इंक्लाइन था ना वो जैनिज्म की तरफ हो गया था, वो जैनिज्म की तरफ झुक गए थे क्योंकि वहाँ पर उनको जैनिज्म बहुत ज़्यादा पसंद आने लगा था। जो महावीरा यानी वर्धमाना के द्वारा जो टीचिंग्स पढ़ाई गई थी, अगर वो चीज़ वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो जैनिज्म की जो वीडियो है, जैनिज्म की वीडियोज़ ऑलरेडी प्लेलिस्ट में पड़ी है, पूरा जैनिज्म मैंने वहाँ पर पढ़ा है, तो आप उसे वहाँ से वहाँ से देख सकते हैं और वहाँ से नोट्स वगैरह बना सकते हैं।
अब चंद्रगुप्त मौर्य जी, जब मैंने आपको अलेक्जेंडर पढ़ाया था, अलेक्जेंडर में क्या हुआ था कि नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटायर प्रोविंस में सेल्यूकस निकेटर सत्रप, सत्रप थे यहाँ पर, यानी गवर्नर हुआ करता था यहाँ का, ठीक है। वो सारी चीज़ें मैंने अलेक्जेंडर वाली वीडियो में बता रखी हैं, अगर आपने वहाँ से वो स्टोरी लाइन नहीं ली है तो वहाँ से आप स्टोरी लाइन लीजिए, ठीक है, उसे सुनिए, उसे पढ़िए, वहाँ से आपको समझ में आ जाएंगी चीज़ें। और ये अलेक्जेंडर कौन थे और कहाँ से आए, क्या इम्पैक्ट रहा यहाँ पर आने के बाद, तो वो सारी चीज़ें मैंने जब आपको अलेक्जेंडर पढ़ाया था वो प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा उसका लिंक, ठीक है, वहाँ से आप उसे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सेल्यूकस, सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य जी के बीच में फ़ाइट होती है, क्यों होती है वो मैंने उस वीडियो में बता रखा है और यहाँ पर भी लिख रखा है, आप उसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो फाइट होने के बाद जो है ना क्या होता है कि उनके बीच में फिर एक संधि हो जाती है जहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जी जीत जाते हैं सेल्यूकस निकेटर से। फिर एक उनके बीच में एक संधि होती है, मित्रता की संधि, ठीक है। तो उसके उस संधि के अनुसार क्या होता है कि मैट्रिमोनियल अलायंस जो है ना वो क्रिएट हो जाती है। हेलेना सेल्यूकस निकेटर की बेटी होती है, उसकी शादी जो है ना चंद्रगुप्त मौर्य जी के साथ हो जाती है। वहीं पर चंद्रगुप्त मौर्य जी सेल्यूकस निकेटर को फाइव हंड्रेड, 500 जो ट्रेंड एलिफेंट्स होते हैं ना वो देते हैं गिफ्ट के तौर पर, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, मैगस्थनीज का आगमन होता है। मैगस्थनीज फर्स्ट फॉरेन ट्रैवलर थे जो इंडिया में आए थे during the reign of Chandragupta Maurya, ठीक है। यहाँ से इस सिग्नि-, इस जो विक्ट्री थी, इस सिग्नि-, इससे हमें ये पता चलता है कि कहीं ना कहीं जो मौर्य साम्राज्य था उसकी जो स्थापना हो चुकी थी और उसका जो एक तरीके से जो वर्चस्व था ना वो क्रिएट होने लगा था। कहाँ पर, इंडस और गंजेटिक प्लेन से, प्लेन के अराउंड, ठीक है, क्योंकि यहीं के, यहीं के अनुसार जो है ना इसी के जो सराउंडिंग है यहीं पर चंद्रगुप्त मौर्य जी का साम्राज्य खड़ा हुआ था। फिर इसके बाद फैलने लगता है और पान इंडिया एम्पायर भी बनता है, ठीक है, मौर्यन साम्राज्य। इसके बाद क्या होता है कि जब चंद्रगुप्त मौर्य जी के लास्ट में जब उनकी उम्र ढल जाती है और ढलते समय उस समय पर क्या होता है कि सीवियर फेमाइन, अ, एकदम स्टक हो जाता है और कहीं ना कहीं जिसके कारण क्या है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है <clears throat> और उसको कर्ब, कर्ब करने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य जी के द्वारा कुछ भी मतलब ज़्यादा एकदम इफेक्टिव जो मेजर्स होते हैं वो नहीं लिए गए। मगर उसके बाद ही क्या होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य जी अपने बेटे को यानी बिंदुसारा को कॉरोनेट कर देते हैं, उसको उसका राजतिलक करवा देते हैं और उसके बाद उसे राजा बना दिया जाता है मौर्यन साम्राज्य का, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती हैं, जो प्रशिस्त पर्व जो मैंने आपको बताए थे ना बुक, जब आपने सोर्सेज पढ़े थे, जब हमने सोर्सेज पढ़े थे, मैंने आपको पढ़ाया था सोर्सेज के बारे में कि जो प्रशिस्त पर्व है वो हेमचंद्र जी के द्वारा लिखी गई है, तो उसके अनुसार ऐसा होता है, ठीक है। अब ऐसा पता चलता है कि चाणक्य जी, जी, जी जो थे यानी कौटिल्य जी, चाणक्य जी जो थे उनसे कहा गया था चंद्रगुप्त मौर्य जी के द्वारा, जब चंद्रगुप्त मौर्य जी भद्रबाहु के साथ कर्नाटका की तरफ यानी श्रवणबेलगोला जैनिज्म अपनाकर उनके साथ जा रहे थे ना, नेकेड मोंक, देखिए दिवा-, दिगंबर हुआ करते थे भद्रबाहु, ठीक है, आपको याद नहीं है तो आप उसे जैनिज्म की वीडियो भी देख सकते हैं, मैंने पूरा जैनिज्म और बुद्धिज्म पढ़ा रखा है ऑलरेडी, ठीक है। तो यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जी के द्वारा चाणक्य जी से पूछा जाता है कि आप मेरे बेटे के साथ रहेंगे क्या एज अ प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर बनकर रहिए और जितना राजपाट आपने अभी तक संभाला है ना, मेरे बेटे की भी उस तरीके से हेल्प कीजिए। मगर कहीं ना कहीं कॉन्स्पिरेसी हैच होती है, उसके अकॉर्डिंग चंद्रगुप्त मौर्य जी जब चले जाते हैं तो बिंदुसारा के द्वारा चाणक-, चाणक्य जी से कहा जाता है कि आप रिटायरमेंट ले लीजिए, मगर उसके बाद उन्हें अपनी गलती का, अ, रियलाइज़ होता है। वो सारी स्टोरी जब मैं बिंदुसारा पढ़ाऊँगा तो बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं, मगर चा-, चाणक्य जी रह तो जाते हैं मगर उनका मन नहीं था, क्योंकि उन्होंने सारा जि-, जितने भी चीज़ें हैं वो चंद्रगुप्त मौर्य जी के साथ गुजारी थी, सारा का सारा एडमिनिस्ट्रेशन देखा था चंद्रगुप्त मौर्य जी का। तो ऐसी ही सारी चीज़ें चलती रहती हैं। आगे जब बिंदुसारा कॉरोनेट होते हैं तो बिंदुसारा जी का अब क्या होता है, वो होता है कॉरोनेशन, और उसके बाद वो राजगद्दी पर बैठ जाते हैं, ठीक है। यहीं पर चंद्रगुप्त मौर्य जी क्या होते हैं, वो भद्रबाहु जी के साथ जो है ना कर्नाटका की तरफ निकल जाते हैं और श्रवण बेलगोला में जाकर संतारा प्राप्त कर लेते हैं। और उसके बाद उन्हें महाकैवल्य प्राप्त हो जाता है और वहाँ पर उनकी डेथ हो जाती है। जैसा कि माना जाता है कि चंद्रगिरी, चंद्रगिरी में उनको क्रीमेट करा गया था, ठीक है। वहीं पर चंद्रगिरी मैंने आपको बताया था कि चंद्रगिरी बस्ती भी क्रिएट करी गई थी बिंदुसारा के द्वारा, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें होती हैं। अब ये वीडियो थी चंद्रगुप्त मौर्य जी के बारे में। अगली वीडियो आएगी हमारी बिंदुसारा के बारे में। बिंदुसारा के बारे में एकदम होलिस्टिकली डिस्कस करेंगे, सारी चीज़ पढ़ेंगे, ठीक है। एक स्टोरी लाइन भी मैं आपको बताऊंगा ताकि आप ईजिली कनेक्ट कर सकें सारी चीज़ों को। मैं सारी चीज़ बताता चलूँगा, ठीक है। बस बेचिंत रहिए आप, ठीक है, बिगर चिंता के, do not be worried about it, ठीक है। हिस्ट्री के बारे में मैं आपको हिस्ट्री सारी पढ़ाऊंगा, ठीक है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं करा है, जस्ट सॉरी, यहाँ पर मैं ये लगाना भूल गया हूँ, ठीक है, <laughs> I am really very sorry कि आगे बढ़ गया, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा कर लीजिएगा एडजस्ट, ठीक है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे अगर आपके मन में कोई भी डाउट होता है हिस्ट्री से रिलेटेड, ज्योग्राफी से रिलेटेड या कोई भी प्रिपरेशन से रिलेटेड यूपीएससी की, ठीक है, तो आप मुझे डायरेक्टली पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। या फिर आप मुझे Telegram पर भी एसएमएस कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। वहाँ पर मैंने एक ग्रुप बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दीजिए, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है सारी चीज़, सारी की सारी चीज़ें। यहाँ पर मैं आपको हिस्ट्री फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा हूँ, you do not have to pay anything, ठीक है। बट हाँ, रिचार्ज आपको ही कराना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको कुछ नहीं पे करना, पे तो करना है आपको। अपना जो मोबाइल है, इंटरनेट का रिचार्ज जो भी है, जो भी आप वाईफाई वगैरह को जो भी जहाँ से भी आप देख रहे हैं, तो वो तो आपको रिचार्ज कराना होगा, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तो तब तक के लिए जय हिंद।